इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जब आप गूगल में कुछ सर्च करते हैं तो यहाँ पर आपको इस तरीके से लिखकर आता है result for are hidden by safe search, your safe search setting is locked on. तो बेसिकली ये प्रॉब्लम इसलिए आती है, हो सकता है आपके पेरेंट्स या फिर एल्डर्स ने, किसी ने बड़ों ने यहाँ पर पेरेंट लॉक लगा दिया है या SafeSearch पे लॉक लगा दिया है, ताकि बच्चे यहाँ पर कोई न्यूडिटी या फिर कोई वॉयलेंस की चीज़ें सर्च करें तो यहाँ पर कोई भी रिज़ल्ट ना आए। तो यहाँ पर इसे अनब्लॉक करने के लिए सिंपली थ्री डॉट पे जाना है। अगर आप बच्चे हैं तो इसे अनब्लॉक ना करें, ये आपकी सेफ्टी के लिए है। बट अगर आप एटीन साल से ऊपर हैं तो यहाँ से आप कर सकते हैं। सेटिंग्स में जाएं और नीचे की तरफ जाएं और यहाँ पर आप प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी के ऑप्शन पर आ जाएं और यहाँ पर सेफ ब्राउजिंग का ऑप्शन होगा यहाँ पर, तो ये ऑन होगा। तो आपको यहाँ पर नो प्रोटेक्शन पे क्लिक कर देना है, टर्न ऑफ कर देना है, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आपको यूज़ सिक्योर डीएनएस पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको use your current service provider पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो अब आप यहाँ पर जो भी सर्च करेंगे वो सर्च हो जाएगा, कुछ भी हाइड नहीं होगा, ठीक है।